ओम नमा भग्वते वासुदेवाय ओम नमा भग्वते वासुदेवाय ओम नमा भग्वते वासुदेवाय ओम नारायनम नमस्कृत्यम नरम्चेव नरोतमम देव्यमिसर स्वत्यम् व्यासम ततो जयमुदिरेत नश्ट प्रायशु अभद्रेशु नित्यं भाग्वत सेवया भगवती उत्त मसलोके भक्तिर भवति नश्ट की कृष्णाय बासु देवाया देव की नंदनाईचा नंद गोप कुमाराया गोविंदाया नमो नमा हरे कृष्णा तो परती दिन की तरह आज भी भागवत कीता के उपर चर्चा होगी तो इस इस कलास में आप सभी लोगों का स्वागत है तो किर्पया सांती बनाए रखिए तो बोल्ट में यहाँ पर सलोक है तो आप पीसे दोहरा सकते हैं दुखेशु अनुदिग्रमना सुखेशु अनुदिग्रमना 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 सुखेशु अनुदिग् दुखेशु अनु दिग्रमना, सुखेशु बिगत इस्परहा, बितरागभय क्रोधा, इस्तित धीमनिरुच्यते। अनु दिग्रमना, सुखेशु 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 अनु दिग्रमना सब्दन अवाट सब्दार्थ दुख्खेशू तीनों तापों में अनुदिग्रह मनाहा मन में बिचिलित हुए बिना सुख्खेशू सुख में बिगत इस्परहा रुची रहित होना बिता मुक्त रागह आसक्ती भई भई करोधह तथा करोध से इस्तित धी इस्तिर्मनवाला मुनिही मुनी उच्चते कहलाता है अनुवाद एमतात परिशिला प्रहुपाद के दोरा सिला प्रहुपाद की जो तरह तापों के होने पर भी मन में बिचलित नहीं होता अथ्वाद सुख में प्रसन्न नहीं होता और जो आसक्ती भई तदा करोध से मुक्त है वह इस्तिर्मनवाला मुनी कहलाता है एरे पीशे दोरा सकते हैं आप लोग जो तरह तापों के होने पर भी मन में बिचलित नहीं होता अथ्वाद सुख में प्रसन्न नहीं होता और जो आसक्ती भई तदा करोध से मुक्त है वह इस्तिर्मनवाला मुनी कहलाता है मुनी सब्द का अर्थ है वह जो सुख चंतन के लिए मन को अनेक प्रकार से उद्देलित करे किन्तु किसी तथिफर न पहुंच शके कहा जाता है कि प्रतियक मुनी का अपना अपना द्रश्टिकोन होता है और जब तक एक मुनी अन्य मुनियों से भिन्न नहीं हो तब तक उसे वास्तिक मुनी नहीं कहा जाता है किन्तु जिस इस्तित धी मुनी का भगवान में भगवान ने यहां उल्ले किया है वह सामानी मुनी से भिन्न है इस्तित धी मुनी सदेव कृष्ण भावना भावित रहता है क्योंकि वह सारा स्रजनातमक चिंतन पूरा कर चुका होता है वह प्रशान्त नि सेश मनोरतांतर कहलाता है या जिसमें सुस्क चिंतन की अवस्ता पार कर ली है और इस निसकर्स पर पहुँचा है कि भगवान कृष्ण या वासुदेव ही सब कुछ है वासुदेव सर्वमिती शमाहात्मा सुदुरलभव वह इस्तित चित मुनी कहलाता है एसा कृष्ण भावना भायत व्यक्ति तीनु तापों के संधात से तनिक भी बिचलित नहीं होता क्योंकि वह इन कष्टों तापों को भगवत किरपा के रूप में लेता है और पूर्व तापों के कारण अपने को अधिक कष्ट के लिए योग्य मानता है और वह देखता है कि उसके सारे दुख भगवत किरपा से रंचमात रह जाते हैं इस परकार तब वह सुखी होता है अपने को सुक के लिए आयोग्य मान कर उसका भी सरे भगवान को देता है वह सोशता है कि भगवत किरपा से ही वह ओसी सुखत इस्तित में है और भगवान की सेवा में सेवा और अच्छी तरह से करता है और भगवान की सेवा के लिए तो वो हस्तदैव सहास करने के लिए सनवध रहता है वो राग या बेराग से प्रभावित नहीं होता राग का अर्थ है एसी इंद्री आसक्ति का आभाव किन्तो कृष्ण भावनामरत में इस्तित भ्यक्ति में न तो राग होता है न वेराग क्योंकि उसका पूरा जीवन ही भगवत किरपा से अर्फित रहता है फलत हो सारे परियास असपल रहने पर भी वह कृद नहीं होता चाहे बिजे हो या नहो कृष्ण भावनाम भावित भ्यक्ति अपने संकल्प का पक्का होता है ओ मग्यान तिमिनांध्यानष ज्ञानांचन सलाकया चच्छुर मिलितम एना तस्मे सिरी गुरु एनमहा श्री चैतन्य मनो भिष्टम इस्तावितम एन भूतले स्वयम रूप कदामयं ददातीश बदांतिकं मन्दे हम स्रिगरो स्रिवत अपद कमलं स्रिगरोन वैश्रमांच सीरूपम शागरिजातम सहगणा रगुनांथांबितम तंसजीवं सावद्वेतम सावदूतम परिजना सहितम कृष्ण चैतन्य देवं सिराधा गृष्ण पादान सहगणा ललितासे विसाखा विंतश्य हे कृष्ण करुणा सिंधू दीन बंधू जगत्पते गोपेस गोपिका कांत राधा कांत नमस्तु दे तब तकांचन गरांगी राधे विंदा बने स्वरी ब्रेश भानु सुते देवी परणा ममहरी पिर्ये वांचा कल्प दरुबश्यो गृपा शुन्ध वेवचो पतितानां पावनेभ्यो बैष्ण वेभ्यो नमो नमा जैश्री कृष्ण चैतन्या प्रभूनित्यानन्दा श्री अद्वेद गदाधर श्रीवाशादी कोर भक्त व्रंदा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे तो भगवत गीता काज दुसरे अध्याय गीता अध्याय का नाम है गीता का शार श्रोक लंबर चपन भगवत गीता टू पॉइंट फिप्टी सिख्स जो तरे तापों के होने पर भी मन में बिचलित नहीं होता अथ्वा सुख में प्रसंद नहीं होता और जो आसकती भईतता करोध से मुक्त है वह इस्तिर मन वाला मुनी कहलाता है तो ये जो प्रसंद चल ला है भगवत गीता में अब सभी लोग सुनते आ रहे हैं तो इस्तित प्रग्य के बारे में भगवान बता रहे हैं तो चबुन नम्मर स्लोक में अरजु नहीं प्रस्ण पूछा था इस्तित प्रग्य सिका भासा समाध हिस्य सिके सव इस्तित थी किम प्रभासेत किमा सिद बरजेत किमा उसने चार प्रस्ण पूछे हैं अरजुन ने भगवान को तो इस सारे चार प्रस्णों का उत्तर देते हुए भगवान इस अध्याय को पूरा करते हैं इस सारे अध्याय में आगे के चबुन नमबर से बहुत तर नमबर तक सारे स्लोकों में इसका आंसर देते हैं तो ये पहले भी एक बार में ने कलास लिया तो बताया था आपको ये जो ये चैप्टर है इसको वन टू थ्री फो फाइफ पांस भागों में डिवाइट किया है पांस भागों में अलग लग तरीके से भागवान ने अरजुन को बताया है पहला सलोक नमबर एक से दस तक अनिर्णाई अरजुन का जो युद्ध नहीं करने का जो अनिर्णाई था उसका समर्पन हुआ उसमें अनिर्णाई ये एक नमबर से दस नमबर तक दूसरा ज्यान ग्यान देगे भगवान अर्जन को आत्मा के बारे में सरा ग्यान देते हैं हम सरीन नहीं आत्मा हैं 11 नंबर से 30 नंबर स्लोक में और तिसरा फिर कर्मकांड के तरीके से कर्मकांड करते हुए आप कैसे भगवान की प्राप्ति कर सकते हो करमकांट को कैसे आप भगवान के सिवह में यूटिलाइज कर सकते हो उसको बताते हैं सलोग नमबर 31 से 38 में और फिर बुद्धियोग के द्वारा भगवान बताते हैं सलोग नमबर 39 से 53 तक 49 से 35 तक और फिर अंत का जो यह लास्ट का जो है इसमें इस्तित प्रग्य के बारे मैं भगवान बताते हैं चवन नमर से 52 तक इस्तित प्रग्य से का भासब और पासवां समाधिय से के सिवह इस्तित इकिंपर भासएथ थिमासिद परजे थिमा तो जो चार प्रसन पूचेंगे आज़ोन्ने तो तो पहला उनका प्रक्ष है लक्षण जो इस्तित प्रग्य भक्त है उसके लक्षण क्या होते हैं यह 2.55 में यह लक्षण के बारे में चर्चा हुई है और फिर बानी के बारे में उसके बोलता है उसके बारे में चर्चा हुई है 2.56 to 57 और उसके चलता है जो इस्तित प्रग् ़्लणी बाटे से शिक्सिती ओर तक, कैसे बैठता है, उसके बारे में, और प्रिक्या चहां कैक आणसर दिया है भग्वान ने। तो यह अरजुन के 4 अगशन बहुत महतनello साइर अपर्णा है क secondly कि फिले लखशन का कैसा लखशनील लखशनील है कि इस्तित्प्रग्गी के और उसकी बाणी कैसी हो कैसे बोलता है उसका ब्योहार कैसा है और कैसे बैठता है और और कैसे चलता है यह चार प्रस्थन है तो जैसे अरजुन इसमें प्रस्थन पूछे हैं हम सभी को भी एसी कुछ जिग्यासा करने चाहिए एसी आध्यातिमिक तो अर्जुन एक perfect question-car थी पूरी भगवद Gita में 16 questions पूछे अर्जुन ने तो असमें से एक प्रश्न यह है इसको चार भागो में से डिबाइड किया गे 16 questions मीन मीन जो questions पूछे अर्जुन देख पूरी गीता भगवान को तो अर्जुन प्रश्न पूछने वाले पहले इसे प्रश्न पूछना चाहिए उसके लिए क्वालिफाइट है हम लोग भी सारे प्रश्न पूछने हैं संसार में हम लेकिन अपने आपको नहीं पूछने हैं हम कौन है हमको खुद का बता नहीं है कौन है बहुत सारे प्रश्न पूछने लेक क्या भुपल तोन कया हु ऐसका के यह ते क्यों आश्नाया कि आमस्ता एं are you आज का सलोग है फिप्टी शिक्स दुखे सु अनु दुग्रमना, सुखे सु विगतिस्परा, बित रागभए करोध, इस्तित ध्रीमनी रुच्यते बितिति तीन थाफों में रहने ही भग्त जे भग्वान का भग्त है है तो सारी इस्तिती होता है न्य सुखी होता है तो सुखी होता है उससा इसके लिंक सा ये चार प्रस्थने हैं तो आज का प्रस्थने जो आज का प्रस्थने जो आज का स्लोक है उसके बाणी के बारे में आज में चर्चा हुई है तो भक्त लोग के जीन में देख सकते हैं वैसे तो सभी की जीन में हैं तीन परकार के ताफ जो है इस हंसार मे सबको सहेहन करने पड़े हैं, सहेहन करना ही पड़ेगा, दूसरा कोई उपाय नहीं है, जो नहीं करने के लिए बोले का तो इसको भी करना ही पड़ेगा, जैसे प्रभुपाजी एक लेक्षर बताते हैं, कि कुछ लोगों के अंदर कोई बृत्ति होती है, इस सरीर मोस को पू तो वेसे ही ये संसार में तीन परकार के ताफ है उन तापों से सभी लोग उन तापों मेहें उन तापों को सभी को सेहन करना पड़ता है नहीं चाहते हूँ करना पड़ता है आदी देविक आदी भौतिक आदी आद्यातिमिक आदी देविक जैसे बोलते हैं आदी आपदा हो अज़ जयसे भूकंपा थे हैं, सुनामी आती है, गर्मी है इतनी इतनी सारी एसी लगी हुई हैं उसके बाद भी गर्मी होती है कोई चाहतानी कि इतनी गर्मी हमने फेन लगाया है तो यह आधी आधी देविक, देवी आपदा, देवताओं के द्वारा दिये जाने वाले कस्त, भूकमपान, अचानक गर्मी, और कुछ अचानक कहीं पर कोई एक्सलेंट होता है, गारी का, और बहुत सारी ऐसी चीजे हैं, जो देवी आपदा के द्वारा होता है, भूकमप, शुनामी, गर्मी, सर्दी, वहाट सार िसे समस्याहे बूस्चेह हैं और हो आधी देविख देविकष दिर मेरा दोड़िए है हम राख अन्यपकि अन्यपनें कर दिते हैं किлив जाहे पड़न हैी उसको कर दिता कड़ेगा तो नहीं रांडे तो हमस्त्युश इन में लगविट हैं सहेन करना सीखें और दुसरा है आदी भौतिक आदी भौतिक जो दुसरे जीओं द्वारा हमको कस्ट दिये जाते हैं मच्छर काटता है और दुसरे हमारे अरोर्स पोडोस के लोग दुख देते हैं हम सुखी कब होते हैं जब पोडोसे दुखी होता है अब जब पड़ों से सुक्य होता है, हम दुक्य होते हैं तो इसा संसार में चलता है दुन्दे तो दुसरे जीवों के द्वारा जो हमको कष्ट दिये जाते हैं वो आदि भोतिक हैं और तिसरा है आदि आध्यातमिक हमारे मन के द्वारा जो हमको कस्त मिलते हैं इंद्रियों के द्वारा इबन शरीर के द्वारा हम नहीं चाहते हैं कि हम गलत करें लेकिन मन हमको फोर्स करता है कई बार हम चाहते हैं कि मंदिर में जाएं वो यहने के चिवाइट था खोँ प्रयाइट एंडीज निढ जाते हैं एसे कोई क्राइस कोर estavam तो दिन का तीन का उस दीन का उसके डाल एक किरा रहों पहले से और अर्जुने खुद भगवान को अमन के बारे में बूला पूछा पुछा प्रस्न पूछा तो भगवान उसमें क्या बता है चंचला ही मनहा कृष्णा प्रमाथी बलवद्रण भगवान भी बूला अभिहास करो बेरागिलाओ अभिहास करो साहन करो मना करेARS जाते हैं बलिंग, फिलिंग, फिलिंग थिंखिंग, थिंकिंग, तीन कारिया मन के, आपने काम करेगा लेकिन आपको मन के लैए amis तो मन और शरीर के दवरा जो इंदरियों के दवरा जो हमको कष्ट दिये जाते हैं वह हैं अधि-अधियातिमिक कष्ट इस तीन परकार के कष्टों को भक्त लोग बड़े आसानी से सहन कर लेते हैं जो वास्ताव भक्त होते हैं जो भक्त नहीं होते हैं व बिचलित हो जाते ह तो भगवाद गीता में भी भगवान ने सहन सिल्था के ओपर बहुत सारे सलोग बोले हैं आप देख सकते हैं तीन सलोग लगातार भगवान ने बोले हैं 2.14, 2.15, 2.16 मातरा अस्वास तो कौन ते हो सीस्ते सृतों से सुख दुख दा आगमा पायनो अनेत्या तान तेक शेक्षव भारता तो भगवाद बताते हैं कि यह जो दुख है यह दुख का उद्री चणिक है कुछ का लकारम में कुछ समाही के बाद यह नस्त हो जाएगा ये जो दुख है या सुख है ये कैसे कहां से उत्पन्न होता है इंद्रियों से उत्पन्न होता है जैसे गर्मी आते है शर्मी आ दिये ये हमारी जो भौतिक इंद्रियां है इनसे हम इसको फिलिंग करते हैं इससे अनुभाव करते हैं तो जैसे गर्मी शर्दी आती है, तो यह सही यह दुख सुक आता है, इसको सहन कलना सीखना चाहिए, इससे बिचलित नहीं होना चाहिए, इंद्रियों से उत्पन्न होता है यह, सुख और दुख, मान अपमान, तो हमको मातरास पसस्तु कॉन्तेया, आपने लाइफ में इसको फॉलो करना चाहिए, प्रक्टिकल करना चाहिए, अपने जीवन में उतारेंगे, तो तब हम भगवत्गीता को अपने जीवन में प्रक्टिकल उतार सकते हैं, इंद्रियों के बोट से उत्मन होता है, इससे बिचलित, मत हो इसको सहन करो यह भगवान सिका रहे है 2.14 में और 15 में भी इसके बारे में चर्चा हुई है यम ही नव्यत्यनते पुरुशश्य पुरुशभ्यह समदुख सुखम धीर सोमर तत्वाय कल्पते हे पुरुश्रेष्ट अर्जुन जो पुरुश सुख तथा दुख से बिचलित नहीं होता और इन दोनों में संभाव रखता है वो निश्यत रूप से मुक्ति का योगी है जो सहन सेल बन जाता है जो सहन बन जाता है यह दोनों कभी दुख, कभी सुख, मान, अपमान इसमें संभाव रखता है बिचलित नहीं होता है तो वो मुक्ति की योगी हो जाता है जो जिवन का उद्देश से उसकी पराप्ति कर लेता है और तेरा नमर स्लोक में भी बोला है तेरा, चौदा और पंदरा तो यह तो पता है बहुत महत्वोर्ण स्लोक है भागोद गीता का देहिनु अश्मिर्य था, देह कुमार यवनम जराता था, देहां तरम पराप्ति, धीरस्ता तरन मुहिती तो जो शरीर है शरीर बरतमान अवस्ता से फिर तरोना वस्ता, फिर बर्धा वस्ता में पर बरतमा से अक्या प्त आग्रह भोईःि qualify तरोना कि भागोद था, जो आधिर भोवेख्ता में पराप्ति यह ख्याता है जो अधिरِّ है इस्ते क्यों हो रहा तो यू हो रहा है वरहे है तो आधिन स्लोक अभवान सायंसिल्ता के बारे में बोला तो वेसे भगवत किता में अरजुन को भगवान ने, सब जगवे हैं, लगवग सारे अधिहायों में सहन सिल्ला के बारे हम बोला, अब सहन करो, अब सहन करो, अगर हम सहन नहीं करेंगे तो हम जी नहीं पाई, सहन करना पड़ेगा, और बिसेश कर, जैसे कि इस सलोग में बता वेसा सेम नहीं करेंगा, लेकिन प्रभपाजी लिखते हैं कि यहां पर ऐसे मुनी की चर्चा नहीं हुए, यह सारा संकल्प, बिकल्प, और जो मन लेता है, और सारे जो मन की परिकल्पना है, यह सारे सब को पहसूस करके, सब को छोड़ के, छोड़ देता है, वो मुनी की बात कर रहे हैं यहां पर, जो इस्तित प्रग्य मुनी है, उसकी बात यहां पर हो रही है, तो इसा इस्तित प्रग्य मुनी है, वो भक्त है, भगवान का, वो यह से बहुत इक संसार में जितने कस्ट हैं, इन सारे कस्टों को खाली अपने लिए सहन नहीं करता है, कि यह से करता है वो भगवान की भथती के लिए उसके जियून में कुछ ऐसे कस्ता आते तो उनको सहयन कर लेता है जो उसके जियून का मुखी उद्देश है जो प्रिंसिपल है उसको फौल करने के लिए उसको प्रेक्टिकल करने के लिए छोटी मोटी जो रुकावट उसके जियून म तो वास्तिक मुनि की भगवान यह बात कर रहे हैं, इस्तित कैसे होना है, उसके बारे में सिखा रहे हैं, इन सिलोकों में, इसमें बहुत सारी एसे में इस्तोरी हैं, लेकिन एक स्तोरी है मेरे पास में आपको बताना चाहूंगा, एक मंत्री था एक राजा था, मंत्री भगवान का भग्त था, राजा उतना भग्त नहीं था, तो मंत्री के जिवन में जो भी कस्ता आते थे, वो भगवान की किरपा समस्के उसको सहन कर लेता िगbok भी होता था अच्छा बुरा तो बोलता था तो एक बार जंगल में बूराजा सिकार करने के लिए ता जो सिकार करने के लिए था बांड चलाने में उसके ते अंगुली कट गई राजा गई तो यह जो मंत्री है तो हमैसे भगवानि किरपा समically वे हांस ते शबने चुछाए लोगन किर्पा है तो राजा गुर्जी आया यह जाजा। आधिकार का इतना पूरा राजजी पार अधिकार है तो चोटा बें थो है मंत्री है। तो उस ने लिझे방 ते लो ले थाप केसे तो मेरे जिए जिए ने जा裡面 कर् elephants को कि भक्तनिता उने नहीं समझ भागवान की करपा है, तो फिर बाद में उसको जब जेल में डाल देता है, तो ऐसे वो अखेट खेहने के लिए जंगल में जाता है, तो जैसे भरत महाराज के जिवन आपने देखा जड़द फटा होगा भागो तुम सुना होगा, तो उसको भी कुछ राजा रखुगण भी उसको पाल की जोतने के लिए लेके गए थे, और कहीं कुछ ऐसे लोग थे जो उसको देवी के पास लेके गएथ ज़े लेके थे, बली तेने के लिए, देवी ने उनकी बली लेली उनको बर्चालिया, एसे इसके जीवन में भी कुछ उए एसे कुछ यजी लोग थे और इसे अच्छे हट्टे-कट्टे आदमी को बली देना छाहते थे उसकी बली देना चाहते थे तो राजा तो बहुत संदर दिखता था रहता फट्टा-कट्टा थे राजा को लेके गए जब वो जब वो देवी के सामने बली देने के गए थे जैसे उ वो लोग बली चड़ाते है वो लोग का इसा रहता है जैसे बखरी है या फिर जोबी है तो उसका कोई अंग कटानी होना चीए साब सुत्रा रहना चीए पूरा तो राजय के अंगुली कटी थी तो उसको अभी समझमा आया जो मंत्री बोलता था भागवान कि अर्पा है अगर मेरी अंगुली नहीं कटी तो आज में बली का बखरा बन जाता मरी बली चड़ जाती तो राजय जैसे निकला वहां से छूट समझमा या जो भी आप बोलता था भागवान किर्पा है अगर भागवान किर्पा नहीं होते मेरी हाथ नहीं कटा तो अभी मेरी बली चड़ जाती तो उसने पिर मंत्री से पूछा ये तो मेरे को समझमा आया कि भागवान किर्पा थी मेरा हाथ कटा था अंगुली कटी थी इसलिए में बली का बढ़ा नहीं फड़ा लेकिन तुम जेल में क्यों गई इसलिए दुट्टे इसलिए अगर मैं आपके सांत्म जात था आप तो राजा थे आपकाड़गे यो आप ये ये को दे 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 थे मैं बली का बगरा बन जाता अच्छा हुआ आपके अंगुली कड़गी आप भी बजगे और मैं भी निकल गया तो इसलिए हर हर इस्तिति मुग क्या बोलता था जो भी है भगवान किरपा है तो भगतों के जीवन में इसा कुछ होता है तो उनकी जीवन में जो यसे कॉस्टा हाते हैं तो क्या समझते हैं भगवान किरपा है तो अरजुन की जीवन में भी आप देख सकते हैं भगवान इस भगवद कीता में अरजुन को समझाते हैं कि आप सहन करना सेखो सहन सिल मनो और सद्गवस्वाम यास्टगम भी गाते हम उसमें भी बताया गया है धीरा धीर जना प्रिया प्रिया करो धीर बनो जो अधीर है वो क्या करेगा बिचिलित हो जाएगा और भक्ति पात्में भक्ति के मारगम आगे नहीं बढ़ाएगा थोड़े से कस्ता आने में बिचिलित हो जाएगा भगवत गीता भगवत भक्तों के लिए ही है भगवत गीता अरजुन भगवान के भक्त था इसलिए भगवान ने अरजुन को भगवत गीता सुनाई ने तो एक ऐसे किसी अभवत को सुना देते अभक्त लोग भी पढ़ेंगे तो भक्त बनेंगे लेकिन इसका जो वास्तिक रहसी है गूड रहसी है उसको जो भक्त है वही समझ सकते है इसलिए अरजुन भगवान का भक्त था ऐसे क्वेश्चिन अरजुन अरजुन ने किये हैं तब ही तो हम सब को भगववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव करल्लुक में जो सबसे बुद्धिमान लोग हैं, वो भगवान की भक्ति करते हैं और उनको ये गीता समझ मा आती है और दूसला गीता साधान मुझ निष्टी को समझ नहीं आती है गीता या फिर भगवान को समझने की क्वालिफिकेकेशन क्या बताई भगवान ने क्या होना चाहिए कौन समझ सकता है भगवद गीता बता सकता आप मसे कोई भगवान को कौन समझ सकता है भगवद गीता कौन समझ सकता है इस यालू नहीं और भगवान का भक्त हो सर्धावान हो सर्धावान भजते तो जिसके अंतर सर्धा है जिसके अंतर अगरनेस है और जो भगवान का दोसी नहीं है जो भगवान को दोसी नहीं ठहराता जीवन में कस्टा आते तो भगवान को तो भगवान ने इसा कर दिया नहीं बोलता है, जो सब चीज को जो उसके भग्ति के जीवन में, जो कस्ट आते हैं, उनको भगवान की किरपा समझ के, प्रभपाजी इसमें लिखते हैं, आपने सुना अभी अनुवात में, जैसे कोई भगवान की किरपा से बहुत कम हो गई, जैसे कोई भगवान की किरपा से बहुत कम हो गई, जैसे कोई भगवान की किरपा से बहुत कम हो गई, जैसे कोई भगवान की किरपा से बहुत कम हो गई, जैसे कोई भगवान की किरपा से बहुत कम हो गई, तो इसके दोनों हाथ फैक्षर हो जाते है, दुसरा एक अभग्त है, उसके अभग्त है, इसके दोनों हाथ तूट गए, और दुसरा अभग्त है, उसके खाली एक अंगुली कटती है, जो भग्त है, दोनों हाथ भी तूटते हैं, क्या समझता है, मैं पूरा मेरा जिवन बरोटर जायाま भख्तिकरे जाया मैझा गटिकरके ये हमेशा कि दुखो से था अचार में इतना baul, सारीर में इतना एतना भुखो को अधने जेशन होगा और बढगोर гол额 जा इथे भग्वान केटा है और पन को तो भगवान की मरसी समझ के अगर जीवन नो कोई कस्ता आते हैं भक्त होते हैं तो उसेहन कर लेते हैं अभग तो उसेहन कर लेते हैं अभग तो उसेहन नहीं कर पाते हैं और शिर्मत भागवतम में एक सलोक है और सलोक कम अनुवाद आपको बताऊंगा शिर्मत भागवतम के दस्वर सकंदे के शवदू अध्याई के आठ नुमर सलोक है 10, 14, 8 में तो उसका अनुवाद में पढ़ ला हूँ आप सुन सकते हैं हे प्रभु जो ब्यक्ति ये ब्रह्मा जी उबदेश देते हैं हे प्रभु जो ब्यक्ति अपने बिकत दुसकर्मों के फलों को धैरी पूर्वक सहन करते हुए तथा अपने हर्दय वानी तथा सरीर से आपको नमस्कार करते हुए प्रमानिक्ता से आपकी एहत्व की किरपा प्रदब्त किये जाने की प्रतिग्यां करता है वह अवस्य ही मोक्ष का भागी होता है क्योंकि वह इसका अधिकार बन जाता है मोक्ष भी उसका अधिकार बन जाता है उसको मोक्ष पराप्त हो जाती है क्योंकि वो उसके जीओन में जो भी कस्ट आते हैं, GIS जो भक्त है। उसको ध्यरी पूर्वद सहन कर लेता है theology अपने हर्दय थिधा ठानि शरीद से मन्स वाच progression कर्मन भगवन को प्रणाम करता है भगवान का गुणगान करता है भगवान की मर्सी समझता है तो वो सहनसिल होता है तो उसको मोक्षपराप्त हो जाती है नहीं तो असंसार में चौरा सिला क्यूनियों के चकरों में चकर काड़ते रहता है और जैसे कि भक्ति भीनों ठागुर भी लिखते हैं अपने बैसनों करें में ठागए राखो जो इस्या तुमार बढ़ भक्तों के ज्यून में होग OD महृ जो भी होता है अगर को जेओन में करश्ता आता है तो भगवान के ओपर पूरी तरीके से स्दरनागते रहते हैं ग्रई तश्री तरीके से उनके शनागती रहती है पागवानays ज see collective चु 내े बंक्त में अज़िस हैं जो भकत बोलते हैं तो मैं करता हूं भकत्वा करते हैं और भगवान भगतों कीशफा कर्ते हैं। यह उनका आपस का आदान-प्रदान चलता रहता है। आँर इसलिए बागवाद गिता के 20 30 अधिया जाह माम एकम सरणम बरजह, आहमत्वाम सरुपा पेभिया, मुक्षश्यामी, महाशुचा, सारे धर्मों का, कर्मों का, परित्याग करो, मेरी सरणम आओ, डरो मत, मैं तुम्हें सारे पापों से मुक्त करूँगा, तो भगवान देखते हैं कि जो भगवान का भक्त है, उसकी परिक्षा कैसे होती है, उसकी भग्ति की माप कैसे वो कर सकता है, भगवान देखते हैं कि मेरे लिए भग्ति कितना समर्पित है, मेरी सिवाम कितना सीरियस है, कितना समर्पित है, भग्ति तो सभी लोग करते हैं, सब की भग्ति की अपने डिग्री रहती है, सकाम भक्ति है, निशकाम भक्ति है, कर्म मिष्र भक्ति है, ग्यान मिष्र भक्ति है, अलग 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 चीज की प्राप्ति के लिए लोग भक्ति करते हैं, जो केवल भगवान की प्रशंता के लिए भक्ति करता है, उसको भगवान ने सरुस्रेष्ट बताया है, छेपरकार की मुक्ति होती है जो भक्त होता है छेपरकार की मुक्ति को भी नहीं चाहता है वो केवल भगवान की सेवा करना चाहता है मारो भी राखो जो इश्या तुमार भगवान की सेवा करना दुस्ता उसका उद्देशी नहीं है तो सुद्ध भक्ति है उसके लिए भागवानी सलोग इस अठारव अधियाई में बताते है अठारव अधिया वैसे बहुत कीता का गनकुलिजिन है तो इसमें भागवान पूर्ण समरपन के लिए बोलते हैं अठारव अधियाई के छहाए सर नंबर सलोग में पूरी तरिक ज अब इसका मुलब यहां इसा नहीं है कि यहां और और वी लोग गरस्त लोग भी वैठे होंगे उप बोलेंगे प्रहुजे आपने तो बोला कि सब कुछ छोड़ शाड़ के बहगवान की सरण माओ इभद लोग तो इधर बस आगे बैठ गी हम कैसे बैठे इसा नहीं है उसका बहग लुजा का अने ला का माड शाड़ मुच्छ का ट्रते हो रघंगा ओर भगवान को सामर्पित करते हूए आपको करना है जो भी आप करते हो, भगवान को समर्पित करते हुए करना है और अलग-अलग जैसे हमा आज़ देखते हैं, नए नए धर्मा बन जाते हैं भगवान भोला सर्थ धर्मान, सारे धर्मों को मेरी सरण में सारे धर्मों को छोड़ के मेरी सरण माओ जो भगवान बोलते हैं वही धर्म है तो शिर्मत भागवतम कर चटवेस्कंद में भी हम देखते हैं तो वहाँ पर वहाँ पर भी बताया गया है कि धर्मन तु साक्षाद भगवत पड़ीतम जो भगवान बोलते हैं वही धर्म है तो यह से बहुत सारे धर्म हैं, मम्मी का धर्म है, डेडी का धर्म है, संसार का धर्म है, पती का धर्म है, पत्नी का धर्म है, सरकार का धर्म है, सब धर्म है, सब लोग बोलते हैं, जो करो जो इच्छी आयो करो, यतोमत, ततोफत, तो इस तरीके से बहुत सारे धर्म बन जात जैसे एक एक्जाम्बल है, जैसे आपको पेड मे पानी देना है, तो पेड के अलग लग लग तहनीं तेहों उमें पत्तों में नहीं तरो तरो तक भी जाओगे, और पेड भी सु अच्छी से हराण नहीं रहा हैं, इसलिए शमर्पन का पो पॉन्ने संबर्पन का पेड की तो इसंट तरीके से इतने सारे हमारे धरमे हैं, मनो धरमे,hm.. मन के धरमें, और कहीं बताएशनी नहीं गएए, लोग बोलते हैं अमारे में ऐसा चलता है रहा हमारे ईलाके में चलता हैं, या हमारे भगवान या हमारे परमपरा ऐसी चलते हैं, वो सब छोड़के भगवान क्या बोलते हैं, इसलिए सारे धर्मों को कर्मों को छोड़के, जो भगवान बोलते हैं, वो करना है, तो फिर हम, वो हमारे वास्तोईक धर्मे हैं, भगवान बोलते हैं, वही धर्मे हैं, भ जो बाकने दोनकोर किते हैं हुग्वान परिष्डदी माखहण दोनकोर के नाम से भगवान जो है उसके लिए भगवान की परिषिद्धी हो जाती है अगर हम करते हैं तो लिए उन दूड़ाने हो जाते हैं आप तो उन लीम arriv現在 ब्राख्टने देला पछा भागवान करेंगे to तो लीलब बढ़ जाएगी हम करेंगे तो हम डंदित हो जाएगे उसके हमको राईज़ लगए हमको रहना पड़े फैसाब देना पड़ेगा तो इसलिए सबसे बेटर है जो भागवान बोलते हैँ वह करना क्योंकि हमको उसका कर्मफर्पी नहीं लेगेगा इसलिए सारी भगोद कीता भगोद कीता का उद्देश से क्या है कर्मयोग, ध्यानयोग, ज्यानयोग नहीं है बहुत लोग बोलते हैं कि भगवान ने भगोद कीता है नहीं भगोद कीता का उद्देश से भक्ति योग है भक्ति योग क्या है एक लिफ्ट की तरह है आप जीरो पहें तो सीथे आप फिप्टीन पर पहुँच जाएंगे अलग-अलग तरीके से जाने का परियास करेंगे तो नहीं पहुच बाएंगे और जैसे कोई भगवान का भग भगवान को बाएंगे जाएंगे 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 मेंगे जाएंगे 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 तो अगर कोई भगवान के मंदिर मां के भगवान के डालता है दान देता है तो भगवान क्या देखते हैं उसने कितना दिया वे नहीं देखते हैं तो भगवान क्या देखते हैं उसने कितना बांकिये कितना बांकिये कितना बैलेंस है किसने एक लाग रुपे में से हजार तो इस लोग का यही कंकुलिजिन है कि हमारे जिवन में अगर भक्ती के जिवन में कोई भी कस्टा आते हैं तो हमको उसको भगवान की इक रबास समझके उसको सेहन कर लेना चाहिए हरे किश्व सिसी रादरास ब्यारी भगवान की सीता राम लक्स महनुमान की गोद निताए की सीला प्रहुपाद की स्रिमत भगवत गीता की